तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज का ये वीडियो होने वाला है super revision chapter two class 4 science का। adaptation in plants इस चैप्टर का नाम है। तो चलिए फटाक से शुरू करते हैं। बहुत ही ज़्यादा हमारे पास समय नहीं है, बहुत ही कम समय है और हमें बहुत ही ज़्यादा चैप्टर्स को कवर करना है। तो सबसे पहले बात करें इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन की, तो इस चैप्टर में हमें पढ़ना है बेसिकली adaptation के बारे में, यानी कि पौधों का adaptation कैसे होता है, वो किस प्रकार से अनेक अनेक प्रकार के जगहों पर रह पाते हैं। कोई पौधा वहाँ पे ठंड में रह पा रहा है, कोई पौधा यहाँ पे गर्मी में रह पा रहा है, कोई पौधा पहाड़ पे भी टिक जा रहा है, कोई पौधा जो है मरुस्थल वाले भाग में भी जो है वहाँ पे जी पा रहा है। तो सबसे पहले बात करें कि adaptation आखिर किसे कहते हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, what is, what do you mean by adaptation, या फिर व्हाट इज adaptation, या फिर डिफाइन adaptation. तो आपको कहना है कि adaptation is a natural process, ये एक नेचुरल प्रोसेस है, यानी कि प्राकृतिक प्रक्रिया है by which plants adjust to their surrounding, जिसमें कि जो प्लांट्स होते हैं वो अपने आप को एडजस्ट करते हैं अपने सराउंडिंग्स में, यानी कि वहाँ का सराउंडिंग्स गर्म है तो अपने अंदर कुछ ऐसे फीचर्स को डेवलप करते हैं जिससे कि वो गर्मी को झेल सके। तो इसी को हम लोग बेसिकली adaptation कहते हैं। तो आगे बात करेंगे adaptation इन, अब बात करेंगे types of plants की, यानी कि प्लांट्स होते हैं कितने प्रकार के होते हैं। तो देखो दोस्तों, प्लांट्स जो होते हैं बेसिकली दो प्रकार के ही होते हैं। सबसे पहला प्रकार होता है terrestrial plants, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो कि लैंड यानी कि भूमि पर, ज़मीन पे एक तरह से आप मान सकते हो कि वहाँ पे उगते हैं, मिट्टी पर उगते हैं, उसको हम लोग कहते हैं terrestrial plants. और सेकेंड टाइप के होते हैं aquatic plants, जो कि कहाँ पे उगते हैं, तो पानी में उगते हैं, या पानी के अंदर या तो पानी के ऊपर, यहाँ ऊपर वाले सतह पर, ठीक है। तो ऐसे प्लांट्स को हम लोग aquatic plants कहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे terrestrial plants के बारे में, तो थोड़ा नीचे है terrestrial plants के बारे में, आइए देखते हैं। सबसे पहले टाइप है हमारा पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाने वाले पौधे, यानी कि ऐसे पौधे जो कि पहाड़ी क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो terrestrial plants के अंदर ये भी आते हैं क्योंकि ये ज़मीन वगैरह पे उगते हैं। तो इस जगह पे पाए जाने वाले पौधे जो कि पहाड़ी क्षेत्रों में होते हैं, उनमें कुछ ऐसे ऐसे फीचर्स होने चाहिए कि वो उस जगह पे रह पाए। अब दोस्तों आपको पता होगा कि पहाड़ी क्षेत्रों में ज़्यादा ठंड पड़ती है, वहाँ पे ठंड ज़्यादा होती है, वहाँ पे बर्फ़ वगैरह भी गिरते हैं। तो जो वहाँ का जो पेड़ होता है वो किस प्रकार के होंगे, बहुत ही ज़्यादा टॉल होंगे, यानी कि लंबे होंगे, स्ट्रेट होंगे, यानी कि सीधे होंगे, यानी कि बेंट नहीं होंगे, टॉल होंगे, स्ट्रेट होंगे एंड कोनिकल शेप के होंगे। यहाँ पे आपको एग्जांपल के लिए फोटो दिखाया गया है, ये किस शेप के हैं, यहाँ पे जो पेड़ है वो किस शेप का दिख रहा है, कोनिकल शेप का दिख रहा है, ये रहा कोनिकल शेप। अब ऐसा क्यों होता है, इनका कोनिकल शेप इसलिए होता है ताकि अगर इस पर कभी भी बर्फ़ गिरे तो ये जो बर्फ़ है इनके पत्तियों पर ना टिके, जिससे इनका कोई भी नुकसान ना हो, ये नीचे गिर जाए ज़मीन पे, इसी के लिए ये कोनिकल शेप होता है। एग्जाम्पल आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो एग्जाम्पल आपको कहना है fir tree, pine tree and cedar tree. Next वाले प्लांट्स के बारे में चर्चा करते हैं हम लोग, प्लांट्स इन प्लेन्स, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो कि समतल भूमि पर पाए जाते हैं, यानी कि जो जमीन बिल्कुल ही सपाट होता है, बिल्कुल ही जो है तो एक, एक क्रम में होता है, ठीक है। तो ऐसे जगह पे पाए जाने वाले जो प्लांट्स होते हैं उनके बहुत सारे टहनियाँ होते हैं, बहुत सारे पत्ते होते हैं, ठीक है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उन पर धूप पड़ सके, वो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर सके। और इन इन प्रकार के प्लांट्स के एग्जाम्पल है पीपल का पेड़, बनियान यानी कि बरगद, गुलमोहर का पेड़ और नीम का पेड़, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जो कि प्लेन में पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्लांट्स का एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे प्लांट्स इन डेजर्ट एरिया, यानी कि मरुस्थल भागों में पाए जाने वाले प्लांट्स के बारे में। ये जो आपको फोटो दिखाया गया है ये प्लेन यानी कि समतल भूमि पे पाए जाने वाले प्लांट्स है। अब डेजर्ट में तो आप जानते ही हैं कि कैक्टस वगैरह वहाँ पे उगते हैं, तो डेजर्ट में आप एक और कंडीशन जानते हो कि वहाँ पे जो होता है पानी बहुत ही कम होता है, वहाँ पे सारों सभी जगह बालू ही बालू होता है, वहाँ पे बारिश बिल्कुल ही कम होती है। तो जो यहाँ के प्लांट्स होते हैं उनके जो पत्ते होते हैं वो पत्ते किस रूप में, कांटे के रूप में मॉडिफाई हो, होते हैं, कांटे के रूप में होते हैं। वहाँ पे जो कांटे आपको दिखेंगे ना कैक्टस में, तो वो कांटे नहीं होते हैं बेसिकली, वो जो यहाँ पे ऐसे कैक्टस के ऐसे कांटे निकले होते हैं वो कांटे नहीं होते हैं बेसिकली, वो उनके पत्ते होते हैं जो कि उन कांटे के रूप में मॉडिफाई हो चुके होते हैं। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों होता है अगर आपसे पूछा जाए क्वेश्चन तो देखो, अगर ये पत्ते के रूप में रहते तो यहाँ पे धूप ज़्यादा पड़ती, धूप पड़ने से क्या होता, यहाँ से जो है इनके अंदर की जो वाटर होती है उड़ जाती, वेपोराइज हो जाती। तो इसी वेपोराइजेशन से बचने के लिए इनके जो पत्ते होते हैं वो कांटे के रूप में होते हैं। Store water in their stems, और ये जिनका तना होता है इसमें ये पानी को स्टोर करके रखते हैं, यानी कि जमा करके रखते हैं ताकि आगे के लिए भी इन्हें जिंदा रखा जा सके। और एग्जाम्पल आपके लिए पूछा जाए तो आप कह देना कैक्टस का पेड़ हो गया, डेट यानी खजूर का पेड़ हो गया, पाम वगैरह का जो पेड़ हो गया, ये सारे एग्जाम्पल्स होते हैं एंड डेजर्ट में पाए जाने वाले प्लांट्स के। अब बात करते हैं प्लांट्स इन मार्सी एरिया, यानी कि कीचड़ वाले इलाके में पाए जाने वाले प्लांट्स के बारे में, ठीक है। तो ये देखो, ये जो प्लांट्स आपके स्क्रीन पे दिख रहा है ये है कीचड़ में पाए जाने वाले plants. Roots come out of the soil and water to breathe, ठीक है। अब देखो ऐसे प्लांट्स के जो रूट्स होते हैं वो सॉइल के बाहर आ जाते हैं, और सॉइल के बाहर यानी कि ये पानी के ऊपर आ जाते हैं। इनके इनके जो देखो यहाँ पे जो प्लांट्स दिख रहे हैं इनके जो रूट्स हैं ये पानी के बाहर आ चुके हैं। किसके लिए? सांस लेने के लिए, क्योंकि ये रूट्स से ही सांस लेते हैं इस प्रकार के प्लांट्स। और इनका एग्जाम्पल होता है मैनग्रोव्स ट्री। आपको एग्जाम्पल याद रखना है बेसिकली इसको, mangroves trees are marshy areas plant, यानी कि मार्सी एरिया में कीचड़ वाले इलाके में पाए जाने वाले प्लांट्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टाइप ऑफ प्लांट हम लोग देखेंगे aquatic plants, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो कि पानी में जो है उगते हैं। सबसे पहला है फ्लोटिंग प्लांट्स। इसमें भी तीन प्रकार है, aquatic plants में भी तीन प्रकार है। सबसे पहला है फ्लोटिंग प्लांट्स, ऐसे प्लांट्स जो कि पानी के ऊपर तैरते हैं, और ये तैरते हैं तो इनका कैसा होना चाहिए स्ट्रक्चर, बहुत ही हल्का होना चाहिए, स्पॉन्जी होना चाहिए, अंदर से खोखला होना चाहिए, और इनका अंदर जो होता है हवा भरा होता है, तभी तो ये पानी के ऊपर तैर पाएंगे। और ऐसे एग्जाम्पल होता है water hyacinth and duck weed, ये दोनों एग्जाम्पल है फ्लोटिंग प्लांट्स के, ठीक है। तो आपको याद रखना है दोनों एग्जाम्पल के, water hyacinth and duck weed, ठीक है ना। अब देखते हैं फिक्स्ड प्लांट्स, ऐसे प्लांट्स जो कि पानी में एक जगह पे फिक्स्ड रहते हैं।
Fixed to the muddy bottom उनको जो रूट्स होते हैं उनके, ऐसे प्लांट्स के जो रूट्स होते हैं वो नीचे कीचड़ में फिक्स रहते हैं, कीचड़ को पकड़ के रखते हैं, इसकी वजह से वो एक जगह से हिल नहीं पाते हैं। और इनके पत्तियों के ऊपर वैक्स कोटिंग होती है, यानी कि मोम की कोटिंग होती है, ताकि इनके पत्ते को सड़ने से बचाया जा सके, इनके पत्ते सड़े ना, क्योंकि पानी में रहने से प्लांट सड़ने लगते हैं, लेकिन इनके ऊपर जो होती है मोम की कोटिंग होती है, जिसकी वजह से सड़ नहीं पाते। एग्जाम्पल हो गया कमल का फूल और वाटर लिली, ये दोनों एग्जाम्पल हो गया आपके फिक्स्ड प्लांट्स के, ठीक है। नेक्स्ट टाइप है हमारा अंडर वाटर प्लांट्स, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो पानी के अंदर पाए जाते हैं, ना ही ऊपर और ना ही कीचड़ के, वो पानी के अंदर पाए जाते हैं। मूव विद करंट, और धारा के साथ बहने लगते हैं, यानी कि जैसे ही जैसे ही पानी आगे बढ़ती है वो भी उसके साथ आगे बढ़ने लगते हैं। उनमें एक और फीचर होता है, उनमें स्टोमाटा नहीं पाया जाता है, यानी कि जिस, जो स्टोमाटा होते हैं सारे प्लांट्स के पत्तियों में, वो उनमें स्टोमाटा नहीं पाया जाता है क्योंकि वो पानी के अंदर होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल आपसे पूछा जाए तो आप बोल देना है आपको टैप ग्रास, टेप ग्रास, ठीक है, और hydrilla, hydrilla and tape grass जो है इनके एग्जाम्पल हो गए, ठीक है ना। हाइड्रिला एंड टेप ग्रास इसके एग्जाम्पल हो गए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। नेक्स्ट हमें पढ़ना था जो हमारे ऊपर स्लाइड छूटा हुआ है, आइए उसको पढ़ लेते हैं। unusual plants, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो कि अनयूजुअल है, असाधारण है, साधारण नहीं है वो असाधारण है। सबसे पहला है insectivores plants, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो इंसेक्ट्स को खाते हैं, इंसेक्ट्स को ईट करते हैं, ऐसे प्लांट्स को हम लोग insectivores plants कहते हैं। Example pitcher plant and Venus fly trap, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, इसको याद रखना है। Pitcher plant and Venus fly trap. अब बात करते हैं सेप्रोफाइटिक प्लांट्स की, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो कि अपना जो होते हैं भोजन खुद नहीं बनाते हैं, वो दूसरे के भोजन से जो है अपना काम चलाते हैं, यानी कि दे डोंट हैव क्लोरोफिल. भोजन बनाने के लिए क्लोरोफिल की आवश्यकता होती है और इनमें क्लोरोफिल ही नहीं होता तो ये अपना भोजन कैसे बनाएंगे। Absorb food from other dead plants, ये अपना जो फूड होते हैं वो दूसरे डेड प्लांट से एब्जॉर्ब करते हैं, यानी कि अगर यहाँ पे कोई सड़ा हुआ जो घास पत्ते होते हैं उसी से ये अपना न्यूट्रिशन लेते हैं, यानी कि सड़े हुए चीज़ों से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं, इनको हम लोग कहते हैं सेप्रोफाइटिक प्लांट्स। और एग्जाम्पल तो आपका फिगर में दिखाया ही गया है, मशरूम जो है इसका बहुत ही बेस्ट एग्जाम्पल है सेप्रोफाइटिक प्लांट्स का। अब नेक्स्ट बात करते हैं एपीफाइटिक प्लांट्स। ये जो एपीफाइटिक प्लांट्स होता है वो दूसरे प्लांट्स के ऊपर ही उग जाते हैं, यानी कि दूसरे प्लांट्स के ऊपर बैठ के ही उसी से खाना चुराते हैं, उसी से खाना खाते हैं। जैसे कि कहीं पे आपने देखा होगा जो है तक काई लग जाता है, जहाँ पे अगर पानी वगैरह होते हैं या फिर पेड़ों के ऊपर काई लग जाता है तो वो पेड़ों से क्या करते हैं, न्यूट्रिशन को लेते हैं। अब ये पेड़ों के ऊपर क्यों चले जाते हैं, तो पेड़ों के ऊपर अच्छी से खासी धूप आती है। अगर ज़मीन की बात करें तो वहाँ पे कम धूप आती है, अगर जंगलों में बात करें तो, तो अगर वो पेड़ों पे जाके छा जाते हैं तो उनको काफ़ी ज़्यादा अच्छी मात्रा में सनलाइट मिल पाता है। जैसे कि मॉस हो गया, एग्जाम्पल मॉस हो गया, यानी कि काई वगैरह हो गया। हमने terrestrial plants पढ़ लिए, aquatic plants पढ़ लिए। लास्ट हमारा टॉपिक है घास के बारे में।
तो ग्रास होते हैं वो ओपन स्पेसेस में उग जाते हैं आसानी से, हम लोग कहीं भी घास को देख सकते हैं। और ये जो घास होते हैं इनको बहुत ही ज़्यादा वाटर की ज़रूरत नहीं होती है, ये इनको बहुत ही कम मात्रा में पानी की ज़रूरत होती है और ये कहीं भी उग जाते हैं आराम से। ऐसे प्लांट्स को हम लोग ग्रास कहते हैं। ये टॉल वाइड लीफ होते हैं, फिर थिन लीव्स भी पाए जाते हैं grasses में और ये ओपन स्पेसेस में आस, आसानी से उग जाते हैं। तो यहीं तक था हमारा चैप्टर, हमारा चैप्टर यहीं पर समाप्त होता है और नेक्स्ट चैप्टर बहुत ही जल्द आने वाला है। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।